बहन शफक नाज और अविनाश के रिलेशनशिप को लेकर फलक नाज ने किया रिएक्ट। बोली, जिंदगी में उम्र में हर किसी ने कुछ ना कुछ किया होता है। bigg boss OTT 2 में नजर आई फलक नाज अब घर से बाहर हो चुकी हैं। घर से बाहर आने के बाद से ही वो लगातार खबरों में बनी हुई हैं। घर के अंदर एक्टर अविनाश सचदेव ने फलक से अपनी फीलिंग शेयर की थी। अविनाश ने कहा था कि वो फलक को पसंद करते हैं। हालांकि फलक ने उनकी फीलिंग की रिस्पेक्ट की और इसे दोस्ती तक ही लिमिट किया। इसी बीच ये भी खबरें आई कि फलक की बहन शफक एक्टर अविनाश के साथ रिलेशनशिप में रह चुकी हैं। अविनाश और शफक का अफेयर पर थोड़े टाइम के लिए ही था। अब फलक ने घर से बाहर आकर इन सब खबरों पर अपना रिएक्शन दिया है। एक इंटरव्यू के दौरान फलक ने कहा, हाँ, मुझे घर से बाहर आने के बाद इस खबर के बारे में पता चला। मैं थोड़ी सी सरप्राइज थी कि अचानक से ये न्यूज़ क्यों सामने आई और मुझे इसके बारे में पता नहीं था। कोई बात नहीं, हम इस तरह की सिचुएशन को हैंडल करने के लिए मैच्योर हैं। ये न्यूज़ जैसी भी आई, जो भी आई, मुझे शफक से बात करने का मौका नहीं मिला और मुझे नहीं लगता कि इस टॉपिक को इतनी इम्पोर्टेंस देने की ज़रूरत भी है। मैं इसे इम्पोर्टेंस नहीं देने वाली क्योंकि लाइफ में हर उम्र में हर किसी ने कुछ ना कुछ तो किया होता है। हर उम्र में मैच्योरिटी लेवल अलग अलग होता है। उन्होंने आगे कहा, मुझे लगता है कि ये बहुत पुराना टॉपिक है, मुझे नहीं पता अब ये कितना इम्पैक्टफुल है। मैं उस पर कमेंट नहीं करना चाहूँगी जिसके बारे में मैं पूरी तरह से नहीं जानती हूँ। इस टॉपिक पर वो ही दो लोग बता सकते हैं जो इन्वॉल्व थे। जब मैं उन दोनों से बात करूंगी तो मुझे साफ होगा कि मामला क्या है, फिर देख लेंगे कैसे और क्या करना है। अभी कमेंट करना नॉनसेंस होगा। फिर आपकी फलक नाज की शफक नाज और अविनाश के रिलेशनशिप के बारे में कही इस बात पर क्या कुछ है कहना, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।